Magnetic Effect of Current लगभग फिनिशिंग की तरफ है। आज दो तीन चीज़ें और बतानी है, उन्हें बता करके उसको ख़त्म कर देते हैं। नाम से लग रहा magnetic field at the centre of circular current carrying loop या कॉइल कह सकते हैं। किसी सर्कुलर करंट कैरिंग लूप में magnetic field उसके सेंटर पे निकालना है। ज़रा समझिएगा, बिल्कुल बायोसेवर्ट्स लगा दीजिए, उसमें कोई कंफ्यूजन तो नहीं है इसके पहले के टॉपिक्स में, पढ़ लिए ना पूरे। देखो ये सर्कुलर लूप है, ये सर्कुलर लूप है। अब इसमें करंट फ्लो हो रही है, मैं करंट का दरवाज़ा नहीं दिखा रहा हूँ, दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने करंट यहाँ पर ऐसे कहीं से हमने पास कराई है, ऐसे ऐसे फ्लो कराई है करंट, और हमको इसमें magnetic field निकालना है एट द सेंटर। और मैंने इसका रेडियस फिलहाल ए मान लिया है कि इसका रेडियस ए है, ये इसका रेडियस है। तो जैसा कि बायोसेवर्ट्स लॉ कहता है कि आप पहले तो उसकी डायरेक्शन देख लेते हैं क्या होगी। इसको थ्री डी बनाइएगा, ऐसे लेटा हुआ ऐसे बनाइएगा ऐसे, ठीक है। देखिए एक्चुअली हो ये रहा है कि करंट ऐसे फ्लो हो रही है ना ऐसे, तो अगर इस कॉयल को इस प्रकार से हाथ में पकड़ लो तो हर जगह इसका magnetic field कैसे होगा, ऐसे घूम के आएगा नहीं आएगा, ऐसे ऐसे घूमेगा। अब देखिए ध्यान से, ये कॉयल मेरे सामने है, है तो चूड़ी लेकिन कॉयल समझिएगा। हर जगह आप कह रहे हो magnetic field ऐसे जाएगा और ऐसे घूम जाएगा, ठीक है। जरा सेंटर पे देखिएगा जरा ध्यान से, जब ये magnetic field ऐसे जाएगा और ऐसे घूमेगा बाहर निकल करके, और चारों तरफ से magnetic field को ले जाओ और सेंटर पे ऐसे घुमाओ, तो सेंटर पे थोड़ी देर के लिए magnetic field सीधा हो जाएगा? नहीं होगा। ऐसे कॉइल में ले जाओ ऐसे अंदर से और ऐसे बाहर निकालो तो थोड़ी देर के लिए वो सीधा जाएगा और बाद में टर्न हो जाएगा। तो यानी कि magnetic field कैसे होगा सेंटर पर, अगर ये रूल लगा दे, ठीक है। दूसरा रूल देखिएगा, ये करंट फ्लो हो रही है और ये सेंटर है। हम right hand palm rule number one, क्या तरीका होता है कि मैं अपने अंगूठे को करंट तरफ करता हूं और उंगलियों को सेंटर तरफ करता हूं, तो सेंटर पे जो आपका magnetic field होगा कैसे आ रहा है, इसके परपेंडिकुलर। तो ये magnetic field होगा अपवर्ड डायरेक्शन में। आप जब थ्री डी डायग्राम बनाओगे तो ऐसे मिल जाएगा आपको। देखिए, तो मैंने इसका एक छोटा सा एक लेंथ एलिमेंट लिया डीएल, और इसकी वजह से हमने यहां पर magnetic field निकाला, यानी magnetic field at O, magnetic field at O due to small length element, small length element D, D B is equal to, तो क्या फॉर्मूला बताया गया था, mu naught upon four pi I D L R, ये आपका आर है जो कि रेडियस है, थीटा यहाँ क्या लिखा जाएगा 90, को बहुत छोटा सा पार्ट है तो थीटा 90 होगा, तो I D L sine 90 upon R बोले तो ए स्क्वायर, तो ये हो गया mu naught upon four pi I D L upon A square. तो जब आप magnetic field due to entire loop निकालेंगे, field due to entire loop, पूरे लूप की वजह से निकालेंगे, तो आप क्या करेंगे, बी कर देंगे और इसमें सिग्मा लगा देंगे डीबी में। अब इसमें सिग्मा लगा के इसको <clears throat> सॉल्व कर लेते हैं, तो ये हो जाएगा सिग्मा। जब सिग्मा लगाओगे तो सिग्मा किसके ऊपर लगेगा, केवल डीएल के ऊपर लगेगा, तो आएगा mu naught upon four pi I upon A square into sigma DL. Sigma पे कंफ्यूज मत होइएगा, कहीं कहीं पर इंटीग्रल भी लगाया जाता है, तो इंटीग्रल का मतलब ही सिग्मा होता है, समेशन होता है। देखिए सिग्मा डीएल बोले तो इसकी पूरी length, that will be the circumference two pi A, तो B is equal to mu naught upon four pi I upon A square into two pi A. अगर मैं इसको कैलकुलेट करूं तो ऊपर आएगा म्यू नॉट आई अपान, नीचे आएगा टू ए, तो this is magnetic field at the centre. अब अगर इसमें इस कॉइल में जितने भी टर्न होंगे उतने टाइम्स करंट बढ़ जाएगी, और जितने टाइम्स करंट बढ़ जाएगी उतने टाइम्स magnetic field भी बढ़ जाएगा। तो आप लिखेंगे if there are N turns, if there are N turns in the coil then B is equal to आएगा mu naught N I upon two A. ये फॉर्मूले बिल्कुल टिप पे होनी चाहिए याद। ये आपका magnetic field at the centre of circular current carrying loop है। अब लिखिए magnetic field along the axis of circular या current carrying circular loop, sorry magnetic field on the axis of circular current carrying loop, on the axis of circular current carrying loop, circular current carrying loop, uh, on the axis of, हाँ देखो ध्यान से जरा डायग्राम को ध्यान से समझिएगा। Magnetic field on the axis of, देखो ध्यान से, एक सर्कुलर करंट कैरिंग लूप है, ये सर्कुलर लूप है, इसमें करंट फ्लो हो रही है, ये इसका एक्सिस है और इस एक्सिस पे आगे कोई पॉइंट है ऐसे, यहां पर, यहां पर आपको magnetic field निकालना है। जरा सावधान, हम इस सर्कुलर लूप को बिल्कुल ऐसे खड़ा बनाएंगे, ऐसे जितना ये खड़ा हो सकता है। तो ये हमने एक सर्कुलर लूप बना दिया ऐसे, थोड़ा अजीब लग रहा होगा, बहुत सारी बुक में ऐसे बना होता है लूप, बिल्कुल ऐसे, और इस यहां पर डॉट लगा होता है, यहां पर क्रॉस लगा होता है। समझ में आया क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है, देखिए ध्यान से, या यहां पर क्रॉस लगा होता है, यहां पर डॉट लगा होता है। इसका मतलब है इस लूप में ये करंट ऐसे जा रही है और ऐसे बाहर निकल रही है। तो ऐसा लूप भी आपको दिख सकता है, ध्यान रखिएगा कुछ बुक्स में, तो कंफ्यूज मत होना। देखो ध्यान से, ये लूप हमने ऐसे बनाया है हमारी तरफ बाहर की तरफ, ये ध्यान रखिएगा। तो हमने इसमें करंट आई फ्लो करा दी है। ये इसका सेंटर है, ये इसका एक्सिस है, और इसके एक्सिस पर हमको एक्स डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। एक्स डिस्टेंस पर मैग्नेटिक फील्ड निकालना है। यहां पर कोई पॉइंट है, वहां पर निकालना है। जरा सावधान देखिए, करंट ऐसे फ्लो हो रही है मेरी तरफ, ऐसे बाहर की तरफ, ठीक है। हमने क्या किया, यहां पर एक छोटा सा डीएल लेंथ का एक हमने लेंथ एलिमेंट माना, और यहां से मैंने इस पॉइंट को मिला दिया। अच्छा, ये रेडियस है, ये रेडियस हमने ए मान लिया। डायग्राम क्लियर विजिबल है ना आपको? और इस डिस्टेंस को हमने आर मान लिया। तो हम पहले इस छोटे से लेंथ एलिमेंट के कारण पी पॉइंट पर मैग्नेटिक फील्ड निकालने जा रहे हैं। Magnetic field at P, at P due to the length element dl, length element dl। जरा समझिएगा, इसको हमने माना डीबी, क्या होगा, mu naught upon four pi I dl। अब बताइए I dl और आर के बीच एंगल कितना है? देखो ये कॉइल है, जरा सावधान, ये लेंथ एलिमेंट है और ये आपने आर के लिए ऐसे पॉइंट ऐसे लाइन खींची है, तो ये लाइन लगभग इस कॉइल की टेंजेंट होगी। तो इस कॉइल के साथ जो ये टेंजेंट एंगल बनाएगी वो क्या बनाएगी, 90। तो आएगा साइन 90 अपान ये डिस्टेंस है r, that is R square, यानी ये आ गया mu naught upon four pi I D L upon R square. ये आ गया मैग्नेटिक फील्ड डीबी। जरा इसकी डायरेक्शन समझिएगा, थोड़ा टेक्निकल है, मैं समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूं। ये विजिबल है ना जो हमारे हाथ में है, नहीं वो घर से लाए, हमारी नहीं है। देखो ध्यान से, ये कॉइल ऐसे रखी हुई है, ऐसे करंट फ्लो हो रही है ऐसे, है ना, और पॉइंट हमने इधर की तरफ लिया है, तो मैं करंट की तरफ अपना अंगूठा करता हूं ऐसे, और अपनी हथेली को ऐसे कर देता हूं ऐसे। अब देखो ये जो लाइन हमने ऐसे खींची हुई ऐसे, तो मैग्नेटिक फील्ड किधर होगा, इस हथेली के परपेंडिकुलर, सही मैं कह रहा हूं।
यानी कि ये जो लाइन खींची हुई है मैग्नेटिक फील्ड इस लाइन, इस लाइन के परपेंडिकुलर होगा डीबी। यहां तक बात समझ में आई कि नहीं आई? अच्छा, अगर मैं ये करंट ऐसे आई थी और ये अंदर ऐसे एंट्री की थी, अगर मैं इधर भी डीएल पार्ट ले लेता और ये हम ऐसे पॉइंट मिलाते तो देखिए ये करंट ऐसे जाके ऐसे गई थी, तो हमारी हथेली ऐसे, ये देखिए करंट ऐसे जा रही है तो मेरी, मेरा अंगूठा तो करंट तरफ है, लेकिन हथेली मेरी ऐसे हो जाती है ऐसे, और अभी भी मैग्नेटिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर लगता है इस वाली लाइन के, इस वाली के, ये हमारा मैग्नेटिक फील्ड होता है डीबी, अगर नीचे की तरफ हम बात करते। यहां तक बात समझ में आ गई? यानी किसी भी पॉइंट पर आप जाइए, इस पॉइंट पे जाओगे और बिल्कुल इसके अपोजिट जाओगे तो इस पॉइंट पे आपकी हथेली ऐसे रहेगी, तो इस, इस पॉइंट पे हथेली ऐसे रहेगी, इधर नीचे की तरफ रहेगी तो इधर भी नीचे तरफ रहेगी, इधर ऐसे रहेगी तो इधर भी घूम फिर के ऐसे हथेली आएगी आपकी। अब जरा समझिएगा, यहां तक बात समझ आ गई। अब हम इसकी वैल्यू कैसे निकालें मैग्नेटिक फील्ड की, जरा सावधान। हमने यहां पर ये जो लाइन आपकी एक्सिस से जा रही है, सेंटर से जा रही है ओपी, हमने क्या किया यहां पर, ये पी यहां कहीं मान लो पी, हमने यहां पे ऐसे परपेंडिकुलर खींच दिया, ऐसे परपेंडिकुलर खींचा है। अब बताओ अगर मैं इसको अल्फा मानता हूं तो ये भी अल्फा होगा। देखो कंफ्यूज मत होना, देखो ध्यान से, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये वर्टिकल लाइन है, ठीक, यानी ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलर है, सही मैं कह रहा हूं, और ये लाइन, ये लाइन परपेंडिकुलर है। तो अगर ये वाली लाइन अल्फा एंगल से घूमेगी तो इसका परपेंडिकुलर भी अल्फा से घूम जाएगा, नहीं घूम जाएगा? पकड़ में आ रहा नहीं आ रहा ये कि अगर ये अल्फा है तो ये अल्फा होगा। फिर समझ लीजिएगा, ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये वर्टिकल लाइन है, तो जब मैं इसको ऐसे घुमा दूंगा तो वर्टिकल लाइन भी ऐसे घूम जाएगी। तो अगर ये लाइन अल्फा से घूमी तो वर्टिकल लाइन भी अल्फा से घूम जाएगी, सही कह रहा हूं मैं? अच्छा, डीबी का, अच्छा ये यह ऐसा इधर भी होगा अल्फा और अल्फा। डीबी का अल्फा से लगा हुआ कंपोनेंट क्या होता है, डीबी कॉस अल्फा, और इसके परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है डीबी साइन अल्फा। अगर नीचे हम देखेंगे तो डीबी का डीबी कॉस अल्फा नीचे की तरफ और इधर की तरफ डीबी साइन अल्फा। तो एक्चुअली में ये जो डीबी कॉस अल्फा है वो हर जगह एक दूसरे के जो है पैरेलल और अपोजिट होगा, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये डीबी साइन अल्फा आपको इधर की ओर मिलेगा। तो जब नेट मैग्नेटिक फील्ड आप निकालोगे, net magnetic field at P, at P B, तो आप क्या करोगे यहाँ पर डीबी साइन अल्फा निकाल के उसको आप इंटीग्रेट कर दोगे। समझ में आई बात नहीं आई? या सिग्मा लगा दोगे, जो भी आप कर दें। ये पॉइंट समझ में आया? एक्चुअली ये कॉइल है, इसको जब थ्री डी, थ्री डी से आप समझिएगा, ये कॉइल है और करंट ऐसे फ्लो हो रही थी, ये करंट फ्लो हो रही थी ऐसे। आप इस हथेली को घुमाते जाओ पूरे कॉइल में, तो पूरे कॉइल में जब हथेली को घुमाओगे तो देखिए ये मैग्नेटिक फील्ड आपके जो डीबी है ना वो ऐसे आ रहा है, तो पूरी कॉइल में ऐसे आपको मैग्नेटिक फील्ड मिलेगा। तो उसके जहां जहां आप घुमाओगे वहां वहां कॉस कंपोनेंट कैंसिल हो जाएगा और हर जगह sine component parallel to the axis आएगा। समझ में आई बात नहीं आई? अब आप डीबी का मान रख दो यहां पर, तो आएगा इंटीग्रल लगाओ या सिग्मा लगा दो, आपकी मर्जी, आप कुछ भी लगा सकते हैं। तो ये इंटीग्रल डीबी की वैल्यू है mu naught upon four pi I D L upon R square into sine alpha. Actually बताइए डी, ये जो सिग्मा है ये इंटीग्रल किसके ऊपर लगा हुआ है? ये डीएल के ऊपर लगा है और डीएल की पूरी वैल्यू कितनी है? टू पाई आर। तो देखिए ध्यान से इसको नोट कर लीजिए, इसको रब करेंगे हम। डायग्राम समझ में आया सबको? डायग्राम क्लियर है कि नहीं है? हाँ नोट करिए इसको, फिर हम बात करते हैं। इधर का रो नोट कर लिया, इस साइड का, ओके। तो जब हम इसमें सिग्मा या जिसको इंटीग्रल आप बोल रहे हैं, इसको जब ओपन करेंगे तो देखिए ये B is equal to mu naught upon four pi I upon R square sine alpha की वैल्यू यहां से क्या निकल रही है? परपेंडिकुलर पर hypotenuse A upon R into DL का इंटीग्रल क्या होगा? टू पाई ए। तो आ गया म्यू नॉट अपान टू, क्योंकि टू पाई से ये कट जाएगा, ऊपर आएगा आई ए स्क्वायर अपान ये आर क्यूब होगा और आर की वैल्यू आएगी under root A square plus X square की पावर थ्री। तो ये प्रूफ हो गया mu naught I A square upon two A square plus X square to power three by two. ये छोटा सा प्रूफ है, टफ तो नहीं लगा? ओके, नोट करिए इसको।
अगर उसमें एन टर्न्स होंगे तो, तो आप इंटू एन कर दीजिएगा। इस डायग्राम को जरा ध्यान रखिएगा, अभी इसका यूज हम कर रहे हैं। लिखेंगे if there are N turns, if there are N turns, तो इसको एन टाइम्स कर दो तो बी इज इक्वल टू आ जाएगा mu naught N I A square upon two A square plus X square power three by two. इसका एक स्पेशल केस लेके मैं चलता हूं, स्पेशल केस, इसको इक्वेशन वन डाल दूं। देखो ध्यान से, ये जो पॉइंट आपका था ये इस कॉइल से एक्स डिस्टेंस पे था, ऐसे एक्सिस पर। अगर ये पॉइंट सेंटर पे आ जाए तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, यानी अगर एट द सेंटर में आता हूं, एट द सेंटर एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। यहां रख दो तो बाई इक्वेशन वन वन, तो ये क्या हो जाएगा, b इज इक्वल टू आएगा mu naught I A square upon two. जब मैं यहां पर x को जीरो करूंगा तो आएगा A square power three by two, यानी ये बनेगा ए क्यूब, एक ए कट जाएगा तो mu naught I upon two two A. कोई कुछ, कुछ छूटा तो नहीं है? हाँ ठीक है, ये अभी डेरिवेशन कर चुके हैं थोड़ी देर पहले, आप कर चुके हैं ना। तो आप कहेंगे ये कब करेंगे वो कब करेंगे। अगर मैं आपसे पूछता हूं find the magnetic field on the axis of coil hence find at the centre, तो मैग्नेटिक फील्ड एक्सिस पे निकालना पड़ेगा, फिर वहां एक्स को जीरो करके उस पॉइंट को शिफ्ट करके सेंटर पे लाना पड़ेगा। ये डायरेक्ट नहीं करेंगे फिर आप। और अगर इसमें एन टर्न्स हैं, इफ बाई इक्वेशन टू करेंगे, बाई इक्वेशन टू, तो यही फॉर्मूला आपका बन जाएगा mu naught N I upon two A. तो ये आपका magnetic field on the axis of, एक ये वाला प्रूफ और एक लॉन्ग जिसमें फाइव वन फाइव टू हमने कराया था, ये दो प्रूफ थोड़ा टेक्निकल माने जाते हैं, इन्हें जरा जो है रिवाइज कर लीजिएगा, रिपीट बार बार रिपीट कर लेना। अब बहुत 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 important Ampere circuital law, Ampere circuital law.
नोट कर दिया इसको, ओके। Amperes circuital law बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब बोर्ड एग्जाम का बिल्कुल दामाद समझिए इसको, एग्जामिनर इसको बहुत ध्यान से देते हैं क्वेश्चन को। जरा समझने की कोशिश करिएगा, मैं समझाने की कोशिश करूंगा, फिर तो याद करना ही करना है आपको है। देखो एम्पियर साहब ने क्या कहा, उन्होंने, हमने याद हो थोड़ा सा हल्का सा कॉन्सेप्ट इसका आया था, डिस्प्लेसमेंट Current इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ाई है ना हमने, अच्छा आपने नहीं पढ़ाई, सॉरी, अच्छा छोड़िए। देखिए हम जानते हैं जब कोई एक, एक स्ट्रेट conductor है उसमें Current फ्लो होती है तो अपने चारों ओर एक magnetic field क्रिएट करता है, करता है ना। मैं समझा रहा हूं, वैसे तो आपको याद करना है। क्यों क्रिएट करता है भाई? Current की वजह से क्रिएट करता है। कितनी क्रिएट करता है? तो हमने कहा देखो भैया Current की वजह से क्रिएट करता है ना, तो जितनी Current होती है उतना ही क्रिएट करता है। यानी ये जो अभी लिखेगा नहीं, यानी यहां पर जो magnetic field वो क्रिएट करेगा वो कितनी क्रिएट करेगा, जितनी इसमें Current फ्लो होगी। ठीक है, आपने कहा अच्छी बात है। यहां पर आए, आपने magnetic field एक्सपीरियंस किया, आपने कहा भाई आपने कहा था 5 एम्पियर की Current फ्लो हो रही है तो यहां 5 टेस्ला magnetic field होना चाहिए, आप यही बता रहे हो। तो हमने कहा जैसे ही magnetic field इस, इस वायर को छोड़ करके मीडियम में जाता है तो मीडियम की एक करेक्टरिस्टिक होती है, वो magnetic field को कट शॉर्ट कर देता है। वो मीडियम की करेक्टरिस्टिक को क्या कहते हैं? मीडियम की वो करेक्टरिस्टिक जो magnetic field को कम कर देता है, काट देता है। परमेबिलिटी नहीं, परमिटिविटी इलेक्ट्रिक फील्ड की होती है, परमेबिलिटी। तो हमने कहा एक्चुअली जो magnetic field हम बता रहे थे आई, वो इसीलिए हो गई म्यू नॉट आई, क्योंकि मीडियम ने क्या किया है, उसको कट शॉर्ट कर दिया है। तो इसकी वैल्यू किसके इक्वल हो गई? म्यू नॉट आई की। किसकी वैल्यू? Magnetic field की वैल्यू। यहां तक बात समझ में आई? अब जरा समझिएगा हमने क्या किया, इसने magnetic field किस तरह क्रिएट किया था। किसी वायर में जब magnetic field क्रिएट होता है तो उसकी डायरेक्शन क्या होती है? ये Current, ये ऐसे जिस, जैसे इसको हम इसके, इसको कर्ल करते हैं, यही होता है ना डायरेक्शन। जरा समझिएगा, सावधान। हमने क्या किया, जो मैग्नेटिक लाइंस थी ना उनको मैंने पकड़ लिया, मैग्नेटिक लाइंस हमने पकड़ लिया, ऐसे ऐसे मैग्नेटिक लाइन निकली थी और हमने वायर के नजदीक जाकर के मैग्नेटिक लाइंस ऐसे पकड़ ली, ऐसे पकड़ ली। वायर ने ये मैग्नेटिक लाइंस क्रिएट की थी।
मैंने मान लिया, मैंने मान लिया कि वायर ने 100 मैग्नेटिक लाइंस क्रिएट की बिकॉज ऑफ करंट, और हमने उसको पकड़ा तो जो हमारा ये, अ, रेडियस था, इसका जो सरकमफ्रेंस था वो 10 था। तो अब बताओ पर सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर में मारे तो पर सेंटीमीटर कितनी लाइंस थी? 10 लाइंस थी। नहीं समझे? बोलते रहिएगा, थोड़ा सा एक्टिव रहिएगा, बहुत कोशिश मैं करूंगा, अभी समझ में आपको आ जाएगा। यानी कि अगर मैं मान लूं कि यहां मैग्नेटिक लाइंस 100 हैं और इसकी जो, जो हमने इसको जो पकड़ रखा है मैग्नेटिक लाइंस को घेर रखा है वहां पर एक सर्कल बना करके चारों तरफ, वो उसकी जो सरकमफ्रेंस 10 है, तो पर सेंटीमीटर में कितनी लाइंस थी? 10 थी। अब हमने क्या किया, इन मैग्नेटिक लाइंस को फिर पकड़ा, लेकिन थोड़ा सा दूर जाके पकड़ा, और इसकी जो लंबाई थी वो 100 से हमने कर दिया है, सॉरी 10 से कर दिया है हमने 50, 10 से कर दिया है 50 हमने, और लाइंस 100 अभी भी हैं। तो अब बताइए पर सेंटीमीटर कितनी लाइनें हैं? 2 लाइनें हैं। हमने इसको फिर घेरा और थोड़ा और दूर जाके घेरा। अब हमने इसकी जो दूरी कर दी है 100 कर दी है। अब पर सेंटीमीटर कितनी लाइनें हैं? क्या देख रहे हैं हम? हम देख रहे हैं magnetic field, magnetic field B और डीएल का जो मल्टीप्लिकेशन है वो एक कांस्टेंट की तरफ जा रहा है। तो हमने कहा ये एक्चुअली में line integral of magnetic field कहलाता है। बी डॉट डीएल की टोटल वैल्यू ये कहलाता है mu naught times of I. यही आपके उनका जो रूल था, एम्पियर साहब का रूल था। समझ में आई बात, नहीं आई? अच्छा, मैग्नेटिक फील्ड और डीएल के बीच में एंगल कितना है? ये मैग्नेटिक फील्ड पकड़ा हमने इस, तो इसको हम कहते हैं Gaussian surface. Sorry, Gaussian surface आपने पढ़ा था, उसमें हम इलेक्ट्रिक फ्लक्स को पकड़ते थे, है ना। यहां मैग्नेटिक लाइंस को पकड़ रहे हैं, तो इस सर्किट को हम क्या कहते हैं? एम्पीरियन सर्किट। क्या कहते हैं हम इसमें? एम्पीरियन सर्किट। क्यों? क्योंकि यहां पर हम किसको पकड़ रहे हैं? मैग्नेटिक लाइंस को पकड़ रहे हैं, उसको एक लेंथ के अकॉर्डिंग उसको बंद कर रहे हैं, और ये इसके अंदर से एक वायर निकल रहा था, करंट आई लेकर के, तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, ऐसे इसको कर्ल करेगा, यानी किसी भी पॉइंट पे आप जाओगे तो मैग्नेटिक फील्ड बी और ये डीएल का मल्टीप्लिकेशन कांस्टेंट रहेगा। समझ में आई बात? तो बी डॉट डीएल का टोटल वैल्यू जो होगी कांस्टेंट रहेगी और वो किसके इक्वल होगी, आई के इक्वल। लेकिन चूंकि मीडियम अपनी परमिबिलिटी के हिसाब से उसको कट कर देता है, इसलिए उसकी वैल्यू होगी म्यू नॉट इंटू आई। बात समझ में आई? तो आप अगर इसका स्टेटमेंट देंगे तो आप क्या कहेंगे, आप कहेंगे कि द लाइन इंटीग्रल ऑफ, इसको लाइन इंटीग्रल कहा जाता है क्योंकि ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन के अलांग चल रहा है, ठीक है, आप उसकी लेंथ से मल्टीप्लाई कर रहे हो। तो the line integral of magnetic field in any Amperian circuit is mu naught times of the current threading by the wire. Threading का मतलब होता है, आपने देखा होगा, अ, एक, अब उसको समझने की कोशिश करिएगा, मम्मी कभी-कभी कपड़े में कढ़ाई करती होंगी तो एक सर्कुलर रिंग आती है, उस रिंग के अंदर कपड़े को टाइट कर लिया जाता है और ऐसे सुई उसमें, ऐसे सुई अंदर डालते हैं, ऐसे कढ़ाई करते हैं। इसको जो भी कहते हो हम उसकी भाषा में आते हैं, एम्ब्रॉयडरी क्या कुछ ऐसे कहते हैं। तो ये लैंग्वेज समझ में सबको आई एम्पियर्स, एम्पीरियंस लॉ, एम्पियर लॉ की। तो आप क्या लिखेंगे, तो लिखिएगा according to Ampere's law, according to Ampere's law the line integral of the magnetic field, the line integral of the magnetic field, the line integral of the magnetic field around any closed circuit, around any closed circuit is equal to mu naught times, mu naught times the current I threading, threading this closed circuit, threading this closed circuit. Threading मतलब होता है ये आपकी एक ये कॉइल रखी हुई है ऐसे, और ये करंट ऐसे इसके अंदर से ऐसे निकल रही है, ऐसे निकल रही है, ये एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट कर रही है चारों तरफ, ये हम बात कर रहे हैं। और गिवन बाई नीचे लिख दो close integral B dot D L is equal to mu naught times of I. अब आपने ये जो पॉइंट लिया है वो मान लेते हैं, ये थोड़ा सा ऐसे बना दीजिएगा, ये आपने आर डिस्टेंस पे पॉइंट लिया है, चारों तरफ कहीं भी हो सकता है ये पॉइंट। अब इसको प्रूफ करने जा रहे हैं। अब देखिए हमें निकालना है close integral B dot D L. जरा सभी लोग बताइए बी और डी एल के बीच में एंगल कितना है, आ? अरे भाई बी आपके सरकमफ्रेंस से चिपकता हुआ चल रहा है, टेंजेंट डायरेक्शन में चल रहा है हर जगह बी और डीएल। देखो ये डीएल और ये बी कितने डिग्री का दिख रहा है, जीरो डिग्री। हाँ, तो ये आ जाएगा आपका close integral B D L cos zero. तो बी और close integral DL, B close integral DL, actually इसकी वैल्यू कितनी निकलेगी, टू पाई आर निकलेगी ना, तो इसकी वैल्यू आएगी into two pi R. B क्या है, इस स्ट्रेट करंट कैरिंग conductor की वजह से मैग्नेटिक फील्ड। तो आपने एक डेरिवेशन किया है magnetic field due to a straight current carrying conductor of infinite length, क्या था, mu naught upon two pi I upon R, याद है ना, mu naught upon two pi I upon R into two pi R. Calculate कर लीजिएगा क्या आएगा, तो ये हो गया mu naught times of I. This is Ampere circuital law, this is Ampere circuital law. अब इसके एक दो एप्लीकेशंस हैं, उन्हें डिस्कस कर लेते हैं, चैप्टर फिनिश हो जाएगा। बता दीजिएगा हो जाए जब। अब लिखिए application of Ampere circuital law, इसके कुछ एप्लीकेशंस हैं। Application of Ampere circuital law, आपको याद होगा हमने स्ट्रेट conductor की वजह से फार्मूला यूज किया है, ये फार्मूला यहां पर बी की वैल्यू, इसी को ड्राइव करने जा रहे हैं एम्पियर्स लॉ से। अब यहां पर जो डेरिवेशन दिया है ये आप लोगों को मूर्ख बना दिया उन्होंने। देखो ध्यान से, एम्पियर्स लॉ में इसी फार्मूले को यूज करके एम्पियर्स लॉ प्रूफ किया और इसी फार्मूले को एम्पियर लॉ से प्रूफ कर दिया। तो लिखिए एप्लीकेशन ऑफ एम्पियर्स लॉ में पहली हेडिंग डालिए, magnetic field due to a straight current carrying conductor. Magnetic field due to a straight current carrying conductor, ये एम्पियर्स लॉ का यूज करने जा रहे हैं। Magnetic field due to a straight current carrying conductor. देखिए ध्यान से, हमने कहा ये करंट कैरिंग conductor है, इनफाइनाइट लेंथ का है, इस पर आई करंट फ्लो रही है और इससे आर डिस्टेंस पर magnetic field आपको निकालना है। तो हमने क्या किया, जैसे आप मैग्नेट इलेक्ट्रिक फ्लक्स निकालते थे तो गॉसियन सरफेस से फ्लक्स को घेर देते थे, तो हमने उस magnetic field को हमने ऐसे घेर दिया और हमने एक छोटे से पार्ट में बी डॉट डी एल निकाला, बी डी एल, ये मैग्नेटिक, ये magnetic field है, ये लेंथ यहाँ पर डी एल है, ये आर डिस्टेंस पे हमने इसको घेरा। तो अगर हम close integral B dot D L निकालें, अगर हम निकालें तो क्या निकलेगा, close integral B D L cos zero, B बाहर हो गया और डी एल की वैल्यू हो गई टू पाई आर। ये हमने निकाला close integral B dot D L, ये मैंने अपने फार्मूले से निकाला। अब Amperes law क्या कहता है, आप कहेंगे by Ampere's law, Ampere's law close integral B dot D L जो होता है वो mu naught times of I होता है। तो इन दोनों इक्वेशंस को इक्वेट कर दीजिए, अपने आप रिजल्ट निकल आएगा। Equating equation one and two, equating equation one and two, इसको यहां लिखेंगे हम, यहां लिख रहे हैं हम, तो आएगा B into two pi R is equal to mu naught times of I, तो बी की वैल्यू आएगी mu naught upon two pi I upon R. इस प्रूफ ने आपको बता दिया कि प्रूफ ये बिल्कुल आपको मूर्ख बना रहा है। देखो ध्यान से, अब चूंकि मजबूरी यही मेथड से इसको प्रूफ किया गया है, पहले इसी फार्मूले का इस्तेमाल करके Amperes law प्रूफ किया, बाद में बिल्कुल इसको उल्टा कर दिया और वो फार्मूला प्रूफ कर दिया। अब है तो है, नोट करिए इसको, बिल्कुल यही गॉसियन थ्योरम में थी, उसी इलेक्ट्रिक फील्ड का इस्तेमाल करके हमने गॉसियन थ्योरम प्रूफ किया था और उसी गॉसियन थ्योरम प्रूफ करके हमने इलेक्ट्रिक फील्ड प्रूफ कर दिया। वही यहां पर Amperes law में है। अब लिखिए मैग्नेट, ये नोट करिए पहले, फिर हम बात करें।
बता दीजिएगा। ओके, अब लिखिए magnetic field, magnetic field inside a long straight solenoid, magnetic field inside a long straight solenoid. Solenoid आप जानते होंगे, एक कॉइल होती है, जैसे स्प्रिंग समझ लीजिएगा, और स्प्रिंग में जब करंट फ्लो करते हैं तो उसमें magnetic field उसके सेंटर पे क्रिएट कैसे होता है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। देखो जैसे हमने solenoid की बात कर रहा हूं, उसकी एक कॉइल आपको मैं दिखाता हूं, ये उसकी एक कॉइल है। जब इसमें करंट फ्लो करेंगे, मान लिया करंट ऐसे फ्लो हो रही है, तो ये magnetic field क्रिएट होगा और magnetic field ऐसे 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 जाएगा, ऐसे घूमता हुआ, ऐसे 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 तो होता है ना magnetic field बाहर की तरफ, थोड़ा निकलता है, निकलने के बाद मुड़ जाता है। लेकिन ये मुड़े इसके पहले ही इसके पैरेलल में एक और कॉइल होती है, तो magnetic field मुड़ नहीं पाता है, इसके अंदर से गुजरता है और गुजर करके फिर वो मुड़ने की कोशिश करता है, फिर एक और कॉइल होती है, तो मजबूरी में बेचारा मुड़ नहीं पाता है। जितनी भी कॉइल्स होती हैं उसके अंदर ऐसे magnetic field जाता है सीधे, और जब बाहर निकल जाता है तब यहां से मुड़ता है। समझ में आई बात, नहीं आई? तो इसके अंदर हमको magnetic field निकालना है। कॉन्सेप्ट समझ में आया हमको करना क्या है? हाँ, अब देखिए हम कैसे इसको प्रूफ करेंगे। सबसे पहले तो Amperes law समझिएगा, इसमें हम करंट फ्लो कराएंगे, ठीक है। करंट फ्लो कराने से क्या होता है, इसमें magnetic field क्रिएट होगा और हम उस magnetic field को बांधेंगे, किसी लेंथ में बांधेंगे, लेकिन जिसको कहेंगे आप एम्पीरियन सर्किट। जैसे गॉसियन सरफेस कहते थे, हम कहेंगे एम्पीरियन सर्किट। वहां पर हमारे पास जरूरत पड़ेगी बी डॉट डी एल की, तो जरूरत पड़ेगी B D L cos theta, तो हमको थीटा की जरूरत पड़ेगी। तो मैं कोशिश ऐसा करूंगा कि हमारा जो एम्पीरियन सर्किट हो वो ऐसा हो जिसमें थीटा चेंज ना हो रहा हो, थीटा फिक्स हो। आपको गॉसियन थ्योरम याद है, उसमें गॉसियन सरफेस में हम ऐसा गॉसियन सरफेस लेते थे जहां पर थीटा सिमेट्रिक होता, लगभग बराबर होता था, याद है आपको? तो जरा देखिए हम इसको कैसे करने जा रहे हैं। डायग्राम थोड़ा जैसा बन पाए हम बनाने की कोशिश करते हैं। ये आपकी कॉइल है, ऐसे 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 बना रहे हैं हम। ये आपकी ऐसे ऐसे कॉइल है, ऐसे कॉइल है और इसमें करंट ऐसे फ्लो हो रही है आई, ये करंट ऐसे फ्लो करा दीजिएगा आई, ऐसे करंट फ्लो करके यहां निकल आई। जरा देखिए करंट ऐसे फ्लो कर रहे हैं, ऐसे ले जा रहे हैं आप बार बार ऐसे, तो अब बताइए मैग्नेटिक फील्ड किधर की ओर होगा? ऐसे होगा ना, इधर की तरफ, सही मैं कह रहा हूं। तो ये मैग्नेटिक लाइंस हैं, ये मैग्नेटिक लाइंस हैं और ये बाहर ऐसे ऐसे निकल गई हैं, ऐसे, ये ऐसे मैग्नेटिक लाइंस ऐसे एंट्री ये यह है, नॉर्थ पोल बाहर निकलेगा ऐसे। डायग्राम क्लियर हुआ? तो हमने माना यहां इस कॉइल में हमने माना है कि number of turns per unit length, per unit length जो नंबर ऑफ टर्न्स है वो हमने एन माना है और करंट इन वन करंट माना है in one turn, in one turn वो हमने आई लिखा है, क्योंकि आई हमने लिया ही है, उसमें एक टर्न में करंट आई है। तो अब जरा इस मैग्नेटिक फील्ड को घेरने की कोशिश करो। अब जरा देखिए मैं गलत डायग्राम बना रहा हूं, अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड को ऐसे घेर देता, जरा समझिएगा, ये मैग्नेटिक लाइंस हैं और मैंने ऐसे घेरा तो क्या बताओ हर जगह थीटा सेम है, हर जगह एल और बी और डीएल के बीच में एंगल सेम है। यहां बी इधर है, सॉरी बी इधर है, ये बी इधर है, डीएल इधर है, यहां बी इधर है, डीएल इधर है, यहां बी इधर है, डीएल भी इधर है, यहां बी इधर है, डीएल इधर है। क्या हर जगह थीटा सेम है? अरे कहां सेम है भाई, कर्व है, चेंज हो रहा हर जगह थीटा। भाई ये देखिए आप इस प्रकार समझिएगा, ये अगर आप सर्कल बना देते हो और ऐसे लाइन खींचते हो तो हर जगह एंगल चेंज हो जाएगा, नहीं हो जाएगा चेंज? हाँ, तो ये वाला एम्पीरियन सर्किट हम नहीं बना सकते ना, क्योंकि एम्पीरियन सर्किट कैसा होना चाहिए, जहां थीटा मुझे आसानी से मिल जाए। गलत नहीं है ये, ये सही है, लेकिन मैं यहां थीटा मेजर नहीं कर सकता। तो मैं क्या करूंगा, मैंने इस मैग्नेटिक फील्ड को घेरा और हमने ऐसा एम्पीरियन सर्किट बनाया, ये एम्पीरियन सर्किट बनाया हमने, ऐसे इसको घेरा, इसका नाम दे दिया हमने ए बी सी डी। समझ में आई बात? तो इस पूरे एम्पीरियन सर्किट में आप बी डॉट डी एल निकालेंगे, ठीक है। जरा इस डायग्राम को रफली किताब में बना हुआ होगा, देख लीजिएगा। तो जब हम बात करेंगे इसका, इस लूप का नाम क्या है, ए बी सी डी, ये एम्पीरियन लूप कहलाता है। तो जब हम close integral B dot D L निकालेंगे तो क्या होगा, is equal to mu naught times of क्या, करंट किसमें, जो इस एम्पीरियन सर्किट से करंट निकल रही है, तो हम लिखेंगे total current through the loop, mu naught times into total current through the loop, current through the loop. जरा पकड़ने की कोशिश करिएगा, प्रूफ इंपॉर्टेंट है। Through the loop A B C D, यही तो फॉर्मूला था ना। जो करंट आप थ्रेडिंग कर रहे थे उस करंट को आप एक लूप से पकड़ लिए थे, उसी करंट ने magnetic field बनाया था। तो वही तो मैं कह रहा हूं कि mu naught times of the total current through the loop, यही हमने कहा ना। समझ में आ रही बात, नहीं आ रही है? एक एक पॉइंट समझिएगा, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर मैं कर दूंगा। अब जरा समझिएगा, ये बी डॉट डी एल जो है, आप यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां पूरा इंटीग्रेट कर दीजिएगा। मतलब बी डॉट डी एल हम करेंगे, B dot D L, A से बी जाएंगे हम, यानी ए टू बी लिख दीजिए, plus B, B dot D L, फिर बी से सी जाएंगे हम, बी से सी जाएंगे, प्लस बी डॉट डी एल, फिर सी से डी जाएंगे हम, सी से डी जाएंगे, क्योंकि क्लोज इंटीग्रल था तो पूरे लूप में हमको घूमना पड़ेगा, plus B dot D L, D से ए जाएंगे हम, डी से ए जाएंगे। इसे नोट करिए, फिर हम रब करेंगे, क्योंकि अच्छा थोड़ा देख लीजिए फिर करिएगा, जरा सावधान। जब मैं ए से बी की तरफ जा रहा हूं, जरा सावधान ध्यान से देखिएगा, हमारी ये मैग्नेटिक लाइंस और ये ए बी दोनों के बीच एंगल कितना, जीरो डिग्री, यानी इसको लिख सकते हैं A to B, B D L cos zero लिख सकते हैं, प्लस अब देखो जरा, बी से सी जा रहा हूं मैं, लेंथ इधर, magnetic field इधर, एंगल 90 डिग्री, जीरो हो गई वैल्यू। सी टू डी हम मान लेते हैं कि हम बहुत दूर ले रहे हैं, यहां magnetic field है नहीं, जीरो हो गया, और यहां आए फिर 90 डिग्री, तो आपको केवल ये मिलेगा और सब जीरो हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। अच्छा, मैंने इसकी लेंथ फिलहाल एल मान ली है, तो देखिए जब इसको खोलेंगे तो इसको बी इंटू एल लिखेंगे, नहीं लिखेंगे, यानी close integral B dot D L की वैल्यू बी इंटू एल आई कि नहीं आई, आई ना। इसको लिखिए फिर हम बात करते हैं, बिल्कुल क्लियर समझ में आ रही बात? नहीं, अभी तो मैंने बी डॉट डी एल बताया आपको, मैंने भी अभी ये नहीं लिखा है, मैं केवल बी डॉट डी एल निकाल रहा हूं, यानी आप यहां मैं close integral B dot D L केवल निकाल रहा हूं, ये पूरा निकाला है हमने। अब वो हम टोटल करंट निकालनी पड़ेगी ना अभी आपको, भाई जब टोटल Current निकालोगे तभी तो, यहां आपने क्या लिख रखा है, total current in the loop. अभी लूप में कितनी Current आपको नहीं मालूम ना, नोट करिए फिर हम बात करते हैं। बिल्कुल आपको विजिबल दिखाई पड़ेगा, हाँ ये हो रहा है, तब बताइएगा। ये पॉइंट हमने मान रखा है कि हमने आउटसाइड जानबूझ के लिया है, क्योंकि हमारे पास मजबूरी ये थी कि हमको एम्पीरियन सर्किट लेना ऐसा है जहां थीटा क्लियर रहे, या तो पूरे सर्किट में सेम रहे या ज़्यादातर में सेम रहे, जहां हम निकाल सकते हैं। तो चार पार्ट में ब्रेक किया था, चारों में हम निकाल सकते थे अलग अलग, और बाहर वाला पार्ट हमने बिल्कुल आउटसाइड ले लिया था कि वहां magnetic field मान लेते हैं ही नहीं। हो गया। अब जरा देखिए, अब आपको चाहिए क्या, बी डॉट डी एल किसके इक्वल चाहिए, mu naught times of total current. अब मैं टोटल Current निकालने जा रहा हूं, इसको मैं रब करता हूं जरा। देखिए यूनिट लेंथ में कितने टर्न हैं, आपने क्या माना है, number of turns in unit length, कितने टर्न है इसमें, एन। और आपके एम्पीरियन सर्किट की लंबाई कितनी है, एल। तो number of turns in length, in length L, L कितना टर्न हो गए, एन एल। अच्छा, एक टर्न में कितनी Current थी, आई, आपने कहा ईच टर्न में, और इतने टर्न है तो टोटल Current कितनी आपकी आई, टोटल Current आई आपकी एन एल इंटू आई। अब ये बात समझ में आई, ये बात समझ में आई? चलो तो देखिए, अगर मैं इस इक्वेशन को जो यहां लिखा था उसको वन मान लूं, तो by equation one close integral B dot dl is equal to mu naught times into total current N L I, और B डॉट डी एल की वैल्यू आप क्या प्रूफ करके लाए हो, B into L is equal to mu naught times of N L I, L L cancel out, B is equal to mu naught N I. ये किसी भी solenoid के सेंटर पे magnetic field होता है। बिल्कुल क्लियर, ये प्रूफ समझ में आ गया आपको? ठीक, नोट करिए इसको।
अब एक चीज आप याद कर लीजिएगा, वो हम उसको डिराइव भी नहीं करना आपको, कि अगर magnetic field at the corner निकालना हो तो कॉर्नर में ये हाफ हो जाता है। तो एक नोट करके लिख लीजिएगा, magnetic field at the corner of corner of solenoid, तो ये half mu naught N I होता है। इस एन को पकड़े रहिएगा, N is a number of turns per unit length, बहुत डिस्टर्ब करता है, कभी-कभी टोटल नंबर ऑफ टर्न्स दे देते हैं तो यूनिट लेंथ के नंबर ऑफ टर्न्स निकालने पड़ते हैं।